कुछ तारिखें अपने साथ इतिहास लेकर आती हैं 13 दिसंबर 2001 की तारिख भी इतिहास में दर्ज हो जाने के लिए ही आय थी गोलियों की आवाज हाथों में 417 लिए संसत के आहाते में इधर उधर दोड़ती आतंकवादी इधर से उधर भागते लोग कुछ ऐसा ही नजारा था संसत भवन का जो हो रहा था उस पर यकीन करना मुश्किल था लेकिन बदकुस्मती से हर तस्वीर सच थी उस रोज उस वक्त लोगसभा और राजिसभा दोनों ताबूत घोटाले पर मचे ववाल की वजह से स्थगित हो चुकी थी वक्त था 11 बज कर 20 मिनट कुछ संसत बाहर निकल गए थे कुछ केंद्रिय कक्ष में बाचीत में मश्कूल थे किसी को अंदाजा न था कि क्या होने वाला है सफेद रंग की एक अमबैस्डर कार संसत मार्क पर दोड़ती चल रही थी घंघनाती हुई लाल बत्ती और साइरन की आवास ये कार विजह चौक से घूम कर संसत की तरफ बढ़तने लगी जब कार को रोका गया तो आतंकियों ने उपर राश्रपती के काफिले को टक कर माती दिल्ली पुलिस के जीत राम और विजहंदर ने रोकने की कोशिश की तो उधर से फाइरिंग होने लगी संसत के सुरक्षा में सेंध लग चुके थी ये कारस्तानी थी जैशे मुहम्मद के पांच आतंकवादियों की ये पाकिस्तान की भारतिय लोकतंत्र के पवित्र मंदिर को मिस्तनाबोद करने की साजिश थी संसत पर हुए इस हमले ने पूरे देश को जखजोर दिया लेकिन परिसर में मौजूद सुरक्षा कर्मियों ने अपनी जान पर खेल कर इसका सामना किया देश की संप्रभुता और लोकतंत्र के इस मंदिर पर कोई आच ना आये इसके लिए जान की बाजी लगा कर सुरक्षा कर्मियों ने सभी पांच आतंकियों को मार गिराया आतंकियों के इस हमले का सामना करते हुए दिल्ली पुलिस के पांच जबान, सीर पीएफ की एक महला कॉंस्टेवल और संसत के दो गार्ड शहीद हो गए चुलह जबान इस मुठ भेड में खायल हुए लोकतंद पर हमले के इस मास्टर माइंड अफजल गुरु को फांसी के तखते तक ले जाने में देर भले हुई हो लेकिन आखिरकार देश की जनता को न्याय मिला 13 दिसंबर 2001 की तरही नौफरवरी 2013 भी इतिहास के पन्नों पर तर्जो कर रहेगा